हेलो बच्चों, वेलकम बैक। बच्चों तैयार हो जाइए सभी क्लास 9th के स्टूडेंट्स। जो हमारा चैप्टर है जो चलेगा, जो चल रहा है, उसका नाम है फुटप्रिंट विदाउट फीट। देखो बच्चों, हमने पहले चैप्टर पढ़ लिए हैं, भोली वाला चैप्टर पढ़ा है हमने, और एक चैप्टर पढ़ा है थिप्स स्टोरी। तो आप सभी इन चैप्टर को जो है बच्चों स्टेप बाय स्टेप तैयार करते जाइए। चैप्टर्स आपको जो पढ़ाए जा रहे हैं बहुत इजी वे में बता रहा हूँ आपको, तो सभी बच्चे जो हैं ध्यान दें और चैप्टर को जो है पढ़ें, ठीक है। तो अपनी बुक ले लीजिए और कॉपी ले लीजिए, वर्ड मीनिंग तैयार कीजिए। तो चैप्टर हम लोग पढ़ते हैं, आज का जो चैप्टर चल रहा है अपना, ठीक है। देखिए देखो बच्चों, चैप्टर अपना है फुटप्रिंट विदाउट फीट, और हमने पहले पढ़ भी लिया था, जैसा कि मैं आपको थोड़ा बहुत रिवाइज करवा देता हूँ कि पिछले वीडियो में बच्चों हमने देखा था पिछली क्लास के अंदर कि दो लड़के जो है वो पता कर लेते हैं कि कोई ऐसा व्यक्ति है जिसके चिन्ह जो है वो छप रहे हैं और व्यक्ति नज़र नहीं आता है। इसलिए उन्होंने क्या किया, पता करना चाहा कि वो कोई ना कोई है, तो वो जा कर के उसके पीछे पीछे लग जाते हैं, तो उस व्यक्ति को भी चलता है। और व्यक्ति का नाम क्या होता है बच्चों, उसका नाम होता है गिफिन। ये क्या वो करता है, गिफिन क्या है, एक साइंटिस्ट होता है, और एक साइंटिस्ट के साथ साथ जो है खुद जो प्रयोग करना चाहता है वो चाहता है कि आदमी इंसान जो है गायब हो जाए, ऐसी दवा बनाना चाहता है। तो उसने क्या किया, ऐसी दवा का भी विकास कर लिया। उसने क्या किया बच्चों, <clears throat> जो गिफिन जो था उसने एक जैसी दवा बनाई और उसका प्रयोग भी उसने क्या किया, खुद पे ही कर लिया। मतलब समझ रहे हो ना, मतलब खुद पे ऐसा प्रयोग कर लिया कि एक इंसान इंसान गायब हो सकता है, और उसने दवा लेके गायब हो गया। गायब होने के बाद क्या हुआ बच्चों, एक बार जब उसका मकान मालिक जो उसको डांटने लग गया, वो चाहता था कि निकल जाए, बहुत बदमाश है ये, तो उसने क्या किया, उस घर को ही आग लगा दी और आग लगा के वहाँ से निकल गया। अब निकल गया तो क्या हुआ, वो शहर में जो है चारों तरफ घूमता था, उसको कोई देख नहीं पाता था, तो और कई क्राइम करता था लोगों के मतलब बहुत सस्ती चीज़ का, सस्ती का मतलब बिना पैसों के जो खाना पीना रहना उसके लिए हो गया था। सर्दियों का समय आ गया, सर्दियों के समय में क्या हुआ, उसको ज़रूरत पड़ गई कपड़ों की, क्योंकि ठंड बहुत ज़्यादा थी, कपड़े पहने बिना रह नहीं सकता था। इसलिए उसने क्या किया, कारखाने मतलब एक जो होता है ना स्टोर जो होता है उसमें चला गया, वहाँ जाके खाना खाया और वहाँ पर बढ़िया से कपड़े पहन लिए। कपड़े पहनते ही वो दिखने लग गया। अब दिखा था उसको नींद आ रही थी, नींद आने के लिए क्या हुआ, वो उसी स्टोर के अंदर ही सो गया और जल्दी उठ नहीं पाया। मतलब स्टोर के अंदर क्या सो गया, आसपास सो गया जहाँ रजाइयों का ढेर पड़ा था। जब वहाँ के असिस्टेंट आए, मतलब काम करने वाले व्यक्ति आए, तो उन्होंने देखा, उनसे पूछा, तो वो वहाँ डर के मारे वहाँ से भगने लग गया। और जैसे ही भगने लग गया तो उन लोगों को थोड़ा पता चल गया कि ऐसा कोई व्यक्ति है जो गायब भी हो रहा है, क्योंकि जो भगते भगते बचने के लिए क्या किया, उसने सारे कपड़े हटा दिए और वो फिर से गायब हो गया। और जनवरी का महीना था। ठीक है बच्चों, अब देखते हैं आगे क्या होता है। <clears throat> दिस टाइम ही डिसाइडेड, इस बार उसने क्या किया, निश्चय किया, to try the stock of a theatrical company. कहाँ चला जाए वो, कि वो ऐसे स्टॉक को प्राप्त करे, मतलब जो होता है ना थ्रेटिकल होती है, जैसे होती है ना ये नाटक कंपनी जो होती है, नाटक कंपनी के जो है स्टोर में घूमने का उसने इस बार कोशिश की। In the hope that he finding not only clothes, कि वहाँ पर कपड़े ही नहीं मिलेंगे, but all something that would hide the empty space above the shoulder, shaving and could be heard in Drury Lane, the centre of the theatre world. अब क्या होता है, मतलब ड्यूरी लेन जो होती है ना, ड्यूरी लेन जगह है जहाँ पर सिनेमा का जो सेंटर होता है, तो उसने वहाँ सोच रहा है कि ऐसी चीज़ें नहीं है कि उसे कंधे भी ढक जाएंगे, वहाँ पर नाटक कंपनी में कपड़े मिल जाएंगे, और उसका खाली जगह जो होती है गर्दन चेहरा उसको भी जो जो है अच्छे से वो छिपा सकता है। छिपा सकने का मतलब हो गया कि वहाँ पे भी कुछ ऐसी चीज़ लगा लेगा जिससे उसका चेहरा भी दिखने लग जाएगा। तो ये बच्चों ये ऐसे क्या किया उसने, वो कहाँ चला गया, वो चला गया बच्चों नाटक कंपनी के अंदर। अब क्या होता है वहाँ पे देखते हैं। कहने का मतलब वहाँ पर जाएगा तो अपना बच्चा मतलब कोई लोगों को दिखे तो सही ना, दिख नहीं रहा, उस वजह से परेशानी होना शुरू हो गई। तो देखो क्या होगा, He found a suitable shop. अब वहाँ पर उसको क्या हुई, एक ऐसी दुकान मिल गई, मतलब जहाँ से उसको जो चाहता था वैसी दुकान मिल गई। He made his way invisible. अब जैसे कि वो अपने आप में क्या था भाई, अदृश्य था ही ना, तो क्या किया, up stair and came out a little later wearing bandage round his forehead, dark glass, false nose, a big big bushy side side whiskers and a large hat. देखो क्या क्या लगाता है बच्चों, मतलब जो है दुकान में एंट्री कर गया तो सबसे पहले उसने क्या किया, दुकान में चला गया और कुछ ही समय बाद में, यानी कि जो होता है ना उसके फोरहेड के ऊपर, तो उसने क्या किया, एक बैंडेज लपेट ली। समझ रहे हो, बैंडेज होती है पट्टी, एक बैंडेज उसने क्या किया अपने ललाट के ऊपर लपेट ली। और उसके बाद क्या हुआ, उसने डार्क ग्लास एक चश्मा लगा लिया काले कलर का, एक नकली सी नाक लगा ली, और जो होता है ना उसके कहने का मतलब है, क्या तो क्या बोलते हैं ये साइड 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 विस्कर्स होते हैं, यानी कि जो होते हैं ना कान नाक गले, जिसको हम कह सकते हैं अपन साथ में ही बोल सकते हैं कि जिस मूछे हो सकती है, गल मूछे इसको होते हैं ना, मूछ ही बोलते हैं वैसे इसको, तो उनको भी ढकना चाहता था। तो अब क्या होता है, उसने क्या किया बच्चों, big bushy side side whiskers and large hat, मतलब चारों तरफ नकली मूछे टाइप का कुछ लगा लिया और एक बड़ी सी टोपी पहन ली। To escape without being seen, ताकि लोगों से बिना देखे, बिना लो, लोगों से वो बच सके। कहने का मतलब लोगों को वो दिखाई दे और बिना दिखाई दिए वहाँ से भी निकल जाए। कहने का मतलब समझ रहे हो, दिखेगा जरूर वो, क्योंकि गायब था तो दिखेगा, कपड़े पहने वाला दिखेगा। तो इस तरह से गया कि लोग उसे पहचान नहीं पाए। लेकिन होता क्या है, <clears throat> He callously attacked by the shopkeeper. अब क्या हुआ था, जैसे वह निकला तो उसका सामना किससे हो गया, दुकानदार से हो गया, शॉपकीपर फ्रॉम बिहाइंड, उसी के पीछे। Which after which he robbed him, जिसको उसने बाद में लूटा था। यानी कहने का मतलब हो गया ना कि गिफिन ने क्या किया था, उसका पैसा वैसा सब कुछ दे दो, यहाँ पर दे रखा है ना, robbed him all the money he could find, जो कुछ भी उसको मिला ना, जैसे दुकानदार का सामना हुआ ना, यानी बिना दिखाई देने दे, दिए वहाँ से निकलने की कोशिश करा था, और उसने क्या हुआ, दुकानदार जो था उस पर क्या क्या बिहाइंड यानी पीछे से क्या कर दिया उसने, उस पर अटैक कर दिया, यानी कि बहुत ज़्यादा निर्दयी रूप से जो है हमला कर दिया। सामना तो भाई हमला कर दिया, पीछे से हमला किया और उसको लूट लिया, जितना ही पैसा उसके पास पड़ा था वो सब कुछ उसने लूट लिया। किसने लूट लिया? गिफिन ने, यानी वो वैज्ञानिक जो था ना उसने सब कुछ उससे लूट लिया था। अब क्या होता है, eager to get away from crowded London he took a train to the village of Iping where he booked two rooms at the local inn. देखो बच्चों, उसने क्या किया, जो भीड़ थी ना उससे भीड़ भाड़ से निकलते हुए, यानी भीड़ भाड़ से निकलते हुए क्या हुआ, जो एक जगह था आईपिंग नाम का एक गांव होता है, उसने आईपिंग नाम के गांव की ट्रेन जो थी उसने ले ली, जहां पर उसने क्या किया, उसने दो कमरे जो है यानी बुक करा लिए। इन इनका मतलब एक होटल कह सकते हो, लोकल होटल में सराय भी होता है इसका मतलब, उसमें उसने क्या किया, दो कमरे बुक करा लिए, यानी वहाँ से लूटा एक अजनबी को, सॉरी दुकानदार को, और लूट के वहाँ से सीधा आईपिंग नामक स्थान पर गया और वहाँ पर उसने दो होटल बुक करवा ली। किसने कराई? गिफिन ने। The arrival of a stranger at an inn in winter was in any case an unusual event. अब वो कहता है कि एक अजनबी जो व्यक्ति आ रहा है सर्द, सर्दी के अंदर, बात बता रहे हैं, जो क्या कर रहा है, उसकी जो आने वाला था वो अनयूजुअल इवेंट था, यानी असाधारण उसकी स्थिति थी, यानी वो आ तो रहा था सर्दी में और ऐसा लग रहा था मामला असाधारण स्थिति में वो आया था। A stranger on such uncommon appearance sat all tongue wagging. कहने का मतलब वो हो गया कि जो उसकी शक्ल सूरत जो थी वो भी अजीब लग रही थी, और जुबान जो है वो उसकी टंग जो कहते हैं वेविंग करना मतलब लड़खड़ाने वाली टंग टंग हो, मतलब थोड़ा ऐसा लगता है कोई गलती करके आया हो। तो बोलता है Mister Hall the landlord's wife, Mister Hall landlord's wife जो मकान उसके मालिक की पत्नी थी, जो था ना लैंडलॉर्ड्स, सभी जानते हो मालिक होता है, मकान मालिक भी कह सकते हैं। तो जो सराय जो था वहाँ पर लैंडलॉर्ड, लैंडलॉर्ड कौन हो जाएगा जिसमें इनमें उसने की थी, मिसिज हॉल थी वहाँ पर जो उसकी वाइफ थी।
Made every effort to be friendly, वो चाहती थी किसी ना किसी तरीके से कि मित्रतापूर्वक उसने ये सब जानने की कोशिश भी की कि ऐसा क्या है, बट क्या हुआ, but Giffen had no desire to talk, उसने उससे बात नहीं की, एंड टोल्ड हर, उसे कुछ नहीं बताया। और उसे बताया था, क्या बताया, my reason for coming to Iping is a desire for solitude. क्या बोल रहा है भाई, तुम यहाँ पर क्यों आए हो, तो सॉलिट्यूड। वो कहता है कि मेरा यहाँ आने का इरादा जो है वो है एकांत में रहने का, भाई मैं एकांत में रहना चाहता हूँ इसलिए मैं यहाँ पर आया हूँ। I don't wish to be disturb in my work, मैं नहीं चाहता मेरे काम में मुझे कोई परेशान करे या दखल अंदाजी करे। बिसाइड्स, इसके अलावा, इसी साथ साथ बोल सकते हैं या फिर इसके अलावा भी कह सकते हो क्या, an accident has affected my face. देखो जब उसने चेहरा ढक रखा था ना तो उसने क्या बोल दिया, याद भी रखना कि किसी दुर्घटना में उसका चेहरा जो है मतलब ख़राब हो गया, इस वजह से वो चेहरा नहीं दिखा पाता, मतलब पट्टियाँ लपेट, बैंडेज लपेट के वो रखता है। समझ गए? यानी यहाँ पर जो हम बात कर रहे हैं कि उसको परेशानी, मिसेज हॉल जो थी, याद भी रखना नाम भी, जो होटल के अंदर उसने जहाँ जानना कि ऐसे क्या बात हो सकती है, तो उसने नहीं बताई। अब देखिए आगे, सेटिस्फाइड, अपने आप में संतुष्ट हो गया वो, that her guest, ये ये भी देते हैं कि उसका अतिथि मेहमान जो है वो संतुष्ट है। वो एन एसेंट्रिक साइंटिस्ट, वो ऐसे लगता है जैसे कोई सनकी वैज्ञानिक था। And in view of the fact, और जो बातें कर रहा था वो, that had paid her in advance, मतलब कहते हैं मतलब है ना, बातें तो कर रहा था और उसको पहले से ही जो है कहते हैं एडवांस उसको पैसा दे, दे चुका था मिसिज हॉल को। Mrs Hall, Mrs Hall was appear to excuse his strange habit, prepare कर रखी थी पहले से, मतलब उसने कहने मतलब ये हो गया कि वो किसी बात पर जो है उससे कोई ऐसा सवाल जवाब भी ना करे, तो जो कोई उसका स्वभाव था, कहते ना स्ट्रेंज हैबिट, अजीब तरह की जो हरकतें कर रहा था, इरिटेबल टेम्पर, उसका चिड़चिड़ा स्वभाव जो था, उस पर उसने बिल्कुल भी गुस्सा नहीं किया। क्यों नहीं किया? क्योंकि उसने पहले से उसको ज़्यादा पैसे दे रखे थे। But the stolen money did not long last, किंतु वो चुराया हुआ पैसा ज़्यादा समय नहीं चला। And presently Giffen had to admit that he had no more ready cash. अब उसको इस बात को ही मानना था कि उसके पास अब नगद पैसा नहीं है। ही प्रिटेंड, उसने बहाना बनाया, प्रिटेंड बहाना बनाया। However that he was expecting a cheque to arrive at any moment, कि जैसे कोई चेक उसका आने वाला है और किसी समय आ सकता है, और उसका वो इंतज़ार करने लग गया। मतलब वो होटल में गया तो होटल में कुछ दिन में रह लिया पैसा इतना, तो जब पैसा ख़त्म हुआ तो उसने बहानाबाजी करना शुरू कर दी। अब उसके बाद क्या होता है <clears throat> देखते हैं बच्चों। Shortly afterward a curious episode occurred. तभी क्या होता है, उसी के बाद में एक क्यूरियस कहते हैं ना, एक जिज्ञासा भरा एपिसोड जो है वो, यानी घटना जो है वो अकड़ हुई, घटी। Very early in the morning, सुबह ही सुबह के समय, a clergyman and his wife was awakened by noise in the study.
जो होता है ना क्लर्जीमैन, समझते हैं इसका मतलब क्या होता है? मतलब जो पादरी होता है क्लर्जीमैन का मतलब, और उसकी पत्नी जो थी उन्होंने क्या हुआ, सुबह सुबह कोई आवाज़ें सुनी, मतलब ऐसी आवाज़ हुई कि जैसे कोई स्टडी कर रहा था कोई व्यक्ति, उसकी आवाज़ें सुनी। क्रीपिंग डाउन स्टेयर, तो वो धीरे धीरे क्या हुआ, सीढ़ियों के नीचे आए, सीढ़ियों से नीचे आए। They hear the chink of money being taken from the clergyman desk desk उन्होंने क्या सुना, चिंक ऑफ मनी आते हो पैसों की खनखनाहट, कि क्लर्जीमैन के डेस्क में से कोई पैसे निकाले जा रहे थे। विदाउट मेकिंग एनी नॉइस, बिना आवाज़ करे, and with a poker grasp firmly in his hand, मतलब बिना आवाज़ क्या करे, होता ना जैसे कसकर पकड़ लेना किसी चीज़ को, पोकर जो ग्रेस्प होता है, ग्रेस्प पकड़ना firmly in his hand, the clergyman flung open the door. Clergyman ने क्या किया, जो कौन था, पादरी था, उसने बिना आवाज़ करे बड़ी ताकत से क्या किया, उससे जो पैसों की आवाज़ आ रही थी ना उसको क्या किया, मतलब जो व्यक्ति था जो भी था वहाँ पर, उसको क्या किया, हाँ, बहुत ज़ोर से उसको पकड़ लिया और दरवाज़ा जो था, जो था ना दरवाज़ा, उसको फ्लंग धड़ाम से जो है ज़ोर से बंद कर दिया। और क्या बोलता है उसको, सरेंडर, बोले अपने आप को आत्मसमर्पण कर दो। यानी कि वो दिख रहा था वहाँ तो कि वो व्यक्ति था कोई वहाँ पर और पैसे पैसों की आवाज़ आ रही थी, तभी उसने कह दिया वही आत्मसमर्पण कर दो। Then to his amazement he realised that the room appear to be empty. क्या हुआ उसके बाद उसको ये आश्चर्य हुआ, कहने का मतलब किसी व्यक्ति को नहीं पकड़ा था वो, समझ रहे हो यहाँ पर, मतलब एक होता है ना जैसे कोई चीज़ होती है जो आवाज़ है जो होते हैं ना पोकर, पोकर हम कह सकते हैं कि कोई चीज़ को होते हैं ना बच्चों, हम ही कह सकते हैं जैसे एक चीज़ आती है जिसको पकड़ा जाता है ना कुरेदनी टाइप की, मतलब कोई से पकड़ लेना और पकड़ के हाथ में उसको सिर पे मारना हो या किसी चीज़ को कहते हैं ना डंडा कह सकते हो यहाँ पर, किसी लकड़ी कह सकते हो यहाँ पर, कोई ऐसी चीज़ पकड़ी और उसको बोला कि यहाँ पर जो है कुछ समर्पण कर दो। लेकिन आश्चर्य की बात क्या हुई कि वो जो कमरा जो था ना, देन टू हिज अमेजमेंट, तब उसको आश्चर्य हुआ कि he realise that the room appear to be empty, कि कमरा तो पूरी तरह से खाली था। He and his wife looked under the desk, उन्होंने डेस्क के नीचे देखा, बिहाइंड द कर्टन, पर्दों के पीछे देखा, and even up the chimney, और चिमनी के पास जाके देखा, मतलब चिमनी भी जला जली हुई थी वहीं पे, तो चिमनी के जो इवन अप ऊपर की तरफ जा करके देखा, there was not a sign of anybody, कोई भी व्यक्ति वहाँ पर नहीं था। Yet the desk had been open, लेकिन डेस्क खुली हुई थी। And the housekeeping money was missing, लेकिन घर में जो सेविंग बची हुई थी, पैसा बचा हुआ था, वो गायब था वहाँ पर। अब देखो यहाँ पर उनको घटना पता चला, तभी वो सोच करके क्या बोलते हैं, मतलब उनको असाधारण जो होता है ना एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी अफेयर, ये तो कोई असाधारण कार्य हो गया, मतलब अचानक ऐसा क्या हुआ। The clergyman kept saying for the rest of the day, मतलब आसान बात है, तो कह रहा है पूरा दिन भर, कहते हैं रेस्ट ऑफ द डे, पूरा दिन भर यही बात कहता रहा कि कमरे में आवाज़ तो आ रही थी पैसे गिनने की आवाज़, और जब जाकर के देखा तो कोई नहीं था, ऐसा कैसे हो सकता है। But it was not an extraordinary as the behaviour of Mrs Hall furniture a little later that morning. किंतु क्या बोल रहे हैं, ये असाधारण बात नहीं थी। कुछ ही समय बाद में क्या हुआ कि जो मिसेस हॉल जो थी, कि मिसेस हॉल के जो फर्नीचर की बात कर रहा है उसके साथ ऐसा व्यवहार, ये बात समझ में नहीं आई उसको कि ऐसा क्या हो सकता है। तब क्या होगा देखो बच्चों, the landlords, the landlord and his wife were up very early, मतलब दोनों के दोनों जो थे मालकिन और, अ, जो मालिक जो था वो सुबह जल्दी उठे। And were surprise to see a scientist door wide open, कि साइंटिस्ट का जो दरवाज़ा था वो खुला हुआ था। Usually it was shut and locked, जो कि हमेशा कैसा था बंद और खुला हुआ रहता, मतलब ताला, ताला लगा रहता था। एंड ही वॉज फ्यूरियस, वो बहुत ही जिज्ञासा हुआ। If anyone entered his क्या रूम, कि शायद कोई ना कोई उसके कमरे में चला गया था, कोई ना कोई उसके कमरे में प्रवेश कर गया था। The opportunity seemed too good to be missed, अभी ऐसा मौका मिल गया था भाई, उनको ये भी तो लग रहा था कि अब अचानक अब ऐसा मौका मिला है कि हम भी उसके घर में जा करके देख ले कि वास्तव में ऐसा है क्या, समझे हो। यानी दोनों ने उठे उठे तो उन्होंने देखा कि दरवाज़ा खुला था। अब खुला तो उनको जो ऐसा हो सकता है कि कोई ना कोई या तो चोरी कर गया है या कोई कोई प्रवेश कर गया हो घर में। They peeped round the door, अब उन्होंने दरवाजा मतलब दरवाजा जो होता है ना उसमें कहते हैं ना झांका पीप करना, यानी कि देखने लगे उसमें से, और saw nobody and decided to investigate, वहाँ कोई नज़र नहीं आया इसलिए वो जांच पड़ताल करने के लिए अंदर चल दी। They bed the bed clothes were cold, अब जो थे बिस्तर थे वो ठंडे थे। Showing that the scientist must have been up for some time and stranger still the clothes and bandage that he wore he always wore always laying about the room. देखो कपड़े उसके ठंडे थे, कहने का मतलब देखो क्या बात आ रही है, उन्होंने सब कुछ देखना शुरू कर दिया ना, तो क्या हुआ बच्चों, उन्होंने विचित्र जो अजीब तरह की जो बात देखी वो क्या देखी, कपड़े और जो पट्टी थी ना, कपड़े जैसे वो पहना करता और जो पट्टी जो हमेशा लपेट के रखता था वो पट्टी कहाँ मिली थी, उसके कमरे में वो इधर उधर पड़ी हुई थी। यानी कि उनको थोड़ा डाउट होएगा कि वास्तव में कि ये पट्टी कैसी है, तो वो सही हो गया या क्या था क्या नहीं था, उस मैटर को बच्चों हम देखेंगे नेक्स्ट क्लास में। आप जो है चैप्टर को तैयार कीजिए। यानी हमने जो देखा है वो यही देखा है कि वो आईपिंग नामक स्थान पे एक होटल में जाता है, वहाँ पे कमरा लेता है और मिसेज हॉल जो है उससे सवाल जवाब करती तो उसको पैसे देता है, वो कुछ नहीं बोल पाती है। और वहाँ पर जो क्लर्जी मैन होता है उसकी वाइफ और वो दोनों जब देखते हैं कि पैसों की आवाज़ आती है तो वो जाके कमरे में देखते तो ड्रोल खुली मिलती है लेकिन कोई नज़र नहीं आता। तो इस बात को आश्चर्यचकित हो जाते हैं कि ऐसा कैसे हो सकता है।
और फिर जब वो बाद में पता चलता है कि जो होटल में जो कमरा ले रखा था उस इनके अंदर उसका कमरा खुला हुआ था और साथ साथ क्या था कि उसकी बैंडेज, उसके कपड़े वगैरह सब उसको वहाँ पर वो पड़े हुए नजर आए। अब देखेंगे बच्चों इसको आगे, लास्ट हमारा पार्ट रहेगा और हमारा चैप्टर भी कंप्लीट हो जाएगा। तब तक बच्चों गुड डे, गुड बाय।